दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई बॉलीवुड की romantic comedy movie Gharwali Baharwali का। इस फिल्म के राइटर हैं रूमी जाफरी और फिल्म को डायरेक्ट किया है डेविड धवन ने। इसके अलावा लीड रोल्स में मौजूद हैं anil kapoor, raveena tandon, Rambha, Kader Khan, Satish Kaushik, Tiku Talsania और असरानी। इसके अलावा माधुरी दीक्षित भी हमें स्पेशल अपीयरेंस में नज़र आएंगी। कहानी की बात करें तो ये कहानी है अरुण यानी anil kapoor की, जो अपनी बीवी काजल यानी रवीना टंडन से बहुत प्यार करता है और दोनों मियाँ बीवी काफ़ी टाइम से बच्चे की उम्मीद में होते हैं। मगर डॉक्टर से कहने के मुताबिक काजल माँ नहीं बन सकती और अरुण ये बात काजल से छुपाता है कि कहीं उसे दुख ना हो और सारा ब्लेम खुद पे ले लेता है। मगर इस बारे में अरुण के पिताजी यानी कादिर खान को पता चल जाता है और वो अरुण को दूसरी शादी करने का कहते हैं, मगर अरुण इनकार कर देता है। फिर इसके बाद जंबो यानी सतीश कौशिक और अरुण नेपाल जाते हैं और वहां पूजा पाठ के धोखे में आकर अरुण की शादी एक नेपाली लड़की मनीषा यानी रंभा के साथ करवा दी जाती है और इसके पीछे कादिर खान का हाथ होता है। अब देखना यह है कि क्या अरुण इस लड़की को अपना बना के अपनी बीवी काजल को धोखा देगा या फिर वो दोनों बीवियों को एक साथ मैनेज करेगा, इसका पता आप फिल्म देखकर लगा सकते हैं। अब बात करें फिल्म के प्लस पॉइंट्स की तो फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है फिल्म का स्क्रीन प्ले, जो बेहद इंगेजिंग और एंटरटेनिंग वे में लिखा गया है, जिसकी वजह से ऑडियंस ज़रा भी बोर नहीं होती। और साथ-साथ फिल्म में एक्टिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, जहां anil kapoor अपने आउटस्टैंडिंग एक्सप्रेशंस और परफेक्ट कॉमिक टाइमिंग के साथ हमें बहुत एंटरटेन करते हैं। और साथ ही साथ कॉमेडी फिल्मों में सपोर्टिंग कास्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट दिखाई देती है और उनका काम अच्छा होना फिल्म पे काफ़ी असर करता है। और इस मूवी में कादिर खान, सतीश कौशिक और टीकू टलसानिया ने भी अपने अपने किरदारों को बाखूबी निभाया है। और फिल्म की हीरोइंस रवीना टंडन और रंभा ने भी शानदार एक्टिंग की है। देखा जाए तो gharwali baharwali एक प्योर मास्टरपीस कॉमेडी एंटरटेनर है। ये फिल्म मैं आप सबको रिकमेंड करूंगा, आप सब भी इस फिल्म को ज़रूर देखिएगा। और अगर आप लोगों ने ये फिल्म देख ली है तो आपको ये मूवी कैसी लगी, हमें नीचे कमेंट्स बॉक्स में इस फिल्म के बारे में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा।